जोस्तो मेरा नाम है आवन और मेरे यूटुब चैनल के नाम है आवन साफ़ा जिसमा आपका स्वागत है जैसे कि अगर आपने मेरे प्रिवियर्स वीडियो देखे होंगे तो उसमें मैं बहुत सरे डिफरेंट टापिक्स लेकर आथा साथ में उसके पॉइंट्स भी मैंने ए एक जो वीडियो है वह मन की बाल जो शुक्त पर है या उनको कुछ प्रॉब्लेम हुई तो उनको कैसे आगे बढ़ना उनको कैसे आगे पुशत करना उसके बारे मैं एक छोटा सा काउंट्स इंघर हो आपने ना देखा और प्लीज पहले वह वीडियो देख लेना और साथ अगर आपने देख लिया तो प्लीज मुझे कमेंट में बेंच देना कि वह वीडियो कैसा बना है तो वह सब ठीक है पर आज के वीडियो में मैं एकोनोमिक के रिलेटेड एक छोटा सा टॉपिक है उसको हम बोले के न्यू एकोनोमिक कैसी 1991 ilk policy अभी न्यू एकोनोमिक पॉलिसी के बारे में समझने से पहले छोटासा एक फुल वर्म देख ले लेकिसा LPG का ल मतलब लिब्रलाईजेशन अं पी मतलब अट फ्राइवेटैडेजेशन और गलोबलाईजेशन rest इसका यह फुल फॉर्म था तो सबसे पहले हम जानते कि न्यू एकोनोमिक पॉलिसी थी जो 1991 में उसका रिफॉर्म हुआ मन्दब वो इंट्रोड्यूच हुई तो उससे पहले हमारे इंडिया की क्या कंडिशन दी उसके पहले पहले डिस्कुश करते हैं तो सबसे पहलें हम जब — से बयार में आजार हुए मलब तो तो वो इसके फ्रीडम म्ली वो ठीक है यह जो प्रॉब्लम होई थी जो एकोनमिक क्रैसी साइट है जो बढ़े बड़े डिस्क्रिक्षन से बहुत सारी प्रॉब्लेम थीah जिसके कारण प्राइवेट सेक्टर जो था वो दीरे दीरे डिक्रीज होने लगा क्योंकि वहां पर बहुत सारे रिष्रिक्षन थे हाडनेस थी कि आपको यह फैसिलिटी नहीं मिलेगी या आपको जो भी ट्रेड करना है वह एक प्रॉपर लिमिटेशन में करना है तो वह टैम पर मोर्सली गवर्मेंट जो सेक्टर था पब्लीक सेक्टर जिसको हम बोलते हैं वह ज्यादा चलता था क्योंकि सब गवर्मेंट क क्रिकने के लिए कोई नहीं था क्यूंकि इतने सारे रिस्टिक्शन देखके कोई प्राइवेट जो इन्वेस्टर हो गभी वहां पर इन्वेस्ट नहीं करता था तो यह हमारे इंडियन एकोनोमी में यह बहुत सारी अलग अलग पॉलीसी थी बाद में ऐसे प्रोग्राम से ऐसे लॉस से ऐसे राइट से जो आपको वहां पर रिस्टिक कर देते मलब पूरा बैन कर देते और वहां पर आपको अट कर देते बट यह एकोनोमिक क्राइजिस बहुत भारी पड़ा आप सोच नहीं सकते अगर अगर आज एलपीजी मॉडल अगर क्या मुनते है उसको प् आप कोई फैसिलिटी नहीं को ही जा सकती थी पर हमारे इंडिया के प्रांए मिनिस्टर यह जिस नहीं यह रिफॉर्म किया एक निउज़ इक पॉलीशी बनाइं जिससे हमारा देश देरे देरे आगे बढ़ने लगा हमारे प्राइजिस थे हमारा जो payment balance था वो बहुत ज़्यादा था हम debt में चल देते उधारी के उपर चल देते और दूसरा inflation मेंगई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी तो उसको save करने के लिए हमारे प्राइम मिनिस्टर नर्सीमम राव और हमारे finance मिनिस्टर मनमोहन सिंग ने मिलके 1991 में new economic policy create की कॉंसी डेट को जूलाइ 24 1991 में new economic policy एक जट्रेट की या इंट्रोड्यूस की उसमें वो policy में जितने भी जो 1991 के पहले जितने भी रिश्रिक्स थे बात में जितने रूल्स में बहुत hardness था मतलब क्या रिजिड ही थी तो जितना भी hardness और रिजिड ही थी वो धीर धीर कम होने ल रहते हैं यह बहुत सारे उनको license चाहिए तो वो सब देरे देरे cancel किये और एक प्रॉपर license बनाया एक प्रॉपर documentary का process बनाया पूरी process एक सेट कर दी सब चीज में और में फाइदा इसमें किसको हुआ industrial sector और service sector और उससे भी ज़्यादा किसको हुआ private sector इसमें क्या हुआ था क जब British राज चल रहा था मतलब क्या British जभी हमारे इंडिया में रूल कर रही थी तभी क्या वादा वो हमारा जो raw material है जैसे की cotton हो सकता है या कोई ऐसी कोई agriculture field की कोई जो अनाज बोल सकते या grocery बोल सकते वो directly क्या करते थे वो अपने country में बेशते थे इंडिया से अगर समझो तो अमेरिका में बेशते थे या यूरोप में बेशते थे और वहां से वो packing होके हमारे इंडिया में आती थी और हमारी product हमें वो कितने में देते थे double power, triple power, ज्यादा से ज्यादा अपनी price collect करते थे तो उसके कारण वो उधारी हो बें थी और वो उधारी के कारण हम जो उध production था हमारा agriculture में जो production था प्राइवेट जो companies हमारे पास थे जो पैसे लेती थी वो सब लेके रफू चक्तर हो गया निकल गए इतन से जोगाड करके पर हम यहां पर फस गए हमारा economic देरे देरे गिरने लगा तो उसको setup करने के लिए दो नमूने कौन-कौन यह दो बड़े मह व्यक्ति जिसका नाम है प्राइम मिनिस्टर हमारे नर्सीमम राओ और फाइनांस मिनिस्टर मन्मोहन सिंग और उनका एक ग्रुप जिसने LPG policy क्रियेट की जिसमें जितने भी रिस्ट्रिक्शन से सब बढ़ गए और बात में दीरे-दीरे LPG policy जैसे successful होती गई तो दीरे-द इन्वेश्टमें हमारे इंडिया में होने लगा मतलब जितने भी private company थी वह सब दीरे-दीरे इंवेश्ट करने लगी क्योंकि हमारे restrictions जो 1990 एंग पहले थे वह सब हड़ और एकदम casual हो गया मतलब एकदम smooth हो गया हमारा जो इकोनमी से तो उसमें दीरे-दीरे सब इन्वेश् करते हैं वो दीरे-दीर positive में आने लगे उधारी जो जो कंट्री की उधारी थी हमारे हाथ में वो सब पे कर दी बात में दीरे-दीर एक स्टेबलाइस एक बैलेंस आ गया और दीरे-दीरे ऐसे हमारी economy बढ़ते गई तो जितने भी जो restriction से वह हट कर तो इससे पहले ही reforms आप अब वह हाट नहीं हो चाहिए मतब एकदम hardness वाला नहीं होना चीए बहुत सारी restrictions नहीं होना चीए एकदम कम restriction और ज्यादा उनको फाइदा हो ऐसा हो ना चीए तो वह उसको फॉर्म था उसको reform किया मतब वापीस बनाना तो इसमें बहुत सारा ऐसे measures भी थे कि कि किसको किसको डॉलर जो करन्सी है उसमें उनको पैसे मिलते तो दीरे दीरे एकोनोमी ऐसा ही बढ़ती कि उनको रूपीस मिलते कहीं यूरोप कियोगी तो दूसरी कोई currency मिलते कहीं तो जैसे जैसे उनको करन्सी मिलते कहीं तो वह development के वहां से वापे चलते गए और अभी हमारा जो country है अ अगर यह situation नहीं होती 1991 में new economic policy नहीं आती तो हम भी अंडर डेवलोप में होते हैं जो third category है हम अभी second category में क्यूंकि इन लोग ने हमारी इंडियन एकोनोमी को सेव कर दिया हमारे इंडियन एकोनोमी को यह बचा लिया तो यह जो रिफॉर्म से यह बहुत बहुत ज़्यादा important है और यह बहुत deep में पर अभी में short में क्यों यह short में ही लेते जासा है क्योंकि अगर आप deep में पढ़ने को तो वो खतम ही नहीं होगा और में एकोनोमी की रिफॉर्म का मतलब क्या है कि एक ऐसा रिफॉर्म एकोनोमी में जो हमारे कंट्री इसको बढ़ाना मतलब क्या हमारी एकोनोमी स्पीडी से बढ़ाना और दूसरा पॉलीसी में continue change करना जो प्रोग्राम्स हो रहे जो पॉलीसी से जो लौ है यह जो रूल्स रेकूलेशन से उसमें continue change रखना और उसको ज्यादा से ज्यादा इसी बनाना तो एडवांटेज ज्यादा से ज्यादा मिले तो वह एडवांटेज के लिए दीरे दीरे सब ऐसा हमारी कंट्री डे और वह competition के कागड़ दीरे दीरे बिजनेस ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा ट्रेडिंग होती गए और जैसे जैसे ट्रेडिंग होती गए उतना ही टेक्स गवर्मेंट को मिलने गया और गवर्मेंट ने क्या किया citizens को जो citizens थे उनको दीरे दीरे सर्वीस प्रोइ करने लगए मनलब साक एक सक्ञाइब करने कंटर मुम्लक परीज को परो क्लिवेड में कम करते हैं दोनों के employees एक साथ काम करते हैं और हमारी जो infrastructure facility है या कोई ऐसा रोड का बड़े ब्रीज का कोई बड़ा contract हो तो दोनों के बीच में पहले contract होता है कि यह bridge हमें बनाना है एक particular time period में और private sector हो के हम एक particular time period में उसका profit लेंगे 10 years, 20 years उसके बाद वो जो bridge का project है वो government हो जाएगा ऐसे सब contract होता है यह triple P करके है अगर आपको triple P के बारे में public private partnership के बारे में अच्छे से जाना हूँ मतलब आप मेरे को ऐसे बोलना है उसका एक video बना है और मुझे उसके अंदर बहुत detail में जाना है और deep में जाना है तो मैं वो वीडियो पक्का लेकर होगा बस मुझे comment कीजिए यह सबसे important है क्योंकि आप comment नी करोगे तो मुझे समझ में कैसे आएगा कि मुझे कैसे समझ में आएगा कि आपको क्या कंसी concept clear नहीं हुए तो आज के उसमें हमने क्या देखा new economic policy 1991 दूसरी वो new economic policy कभी introduce की थी वो मैंने date बोलना भूल गया हूं तो वो बोल देता हूँ 24 July 1991 क्या बोलना हूँ 24 July 1991 में यह policy introduce की थी वो policy का एक छोटा सा model था LPG policy, liberalization, privatization और globalization तो यह जो तीन वर्ड है उसके अंदर ही पूरी policy बन गई थी और यह policy में जो यह तीन पार्ट है वो मैं तीन अलग वीडियो में समझाऊँगा आज के वीडियो में सिप मुझे यह discuss करना था कि new economic policy 1991 क्यों मलब क्यों रिफॉर्म की मलब क्यों बनाए और द पार में नियू economic policy का introduction लिये next वीडियो में बात में उसके बात वीडियो में पी और उसके बात के वीडियो में जी के लाग। थैंक यू